और बता दें आपको कि एमपी की चौबीस लोकसभा सीटों पर ऐलान हो चुका है। एमपी की पांच सीटें ऐसी हैं जो बीजेपी ने फिलहाल होल्ड कर दी हैं। उज्जैन, इंदौर, छिंदवाड़ा, धार, बेला, बालाघाट, ये वो पांच सीटें हैं। इंदौर, उज्जैन, छिंदवाड़ा, धार, बालाघाट, ये सीटें होल्ड की गई हैं। ग्यारह नए चेहरों को मौका मिला है चौबीस सीटों पर। और पहली लिस्ट पर अगर आप नजर डालेंगे तो चार महिलाओं को मौका दिया गया है। विदिशा सीट से बात करें, shivraj singh chouhan यहां से आपको मैदान में नजर आएंगे। गुना से jyotiraditya scindia को मैदान में उतारा गया है। राज्यसभा सांसद वो थे, लेकिन अब लोकसभा मैदान में उतरेंगे। vd sharma खजुराहो से एक बार फिर से उन्हें मौका मिला है। तो महत्वपूर्ण खबर है, पार्टी ने अपने चौबीस सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया और प्रमुख जो नाम है, प्रदेश अध्यक्ष vd sharma खजुराहो सीट से चुनावी मैदान में उतरे हैं। विदिशा सीट से पूर्व मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan, लेकिन छह सांसद ऐसे जिनके टिकट भी काटे गए हैं और कौन से वो सांसद हैं वो भी आपको बता देते हैं। भोपाल से प्रज्ञा सिंह का टिकट काट दिया गया, उनकी जगह आलोक शर्मा को भोपाल सीट से टिकट मिला है। गुना से के पी यादव का टिकट काटकर jyotiraditya scindia को टिकट दिया गया है। सागर से राज बहादुर सिंह का टिकट काट दिया गया है और इसके साथ ही आपको बता दें कि रतलाम से जी एस डामोर का टिकट काटा गया। विदिशा से रमाकांत भार्गव का टिकट काटा, जहां से शिवराज सिंह इस बार मैदान में उतरे हैं। ग्वालियर से विवेक शेजवलकर का टिकट काटा गया है। भारत सिंह कुशवाहा यहां से प्रत्याशी पार्टी की ओर से बनाए गए हैं। तो चलिए अलग अलग जगह आपको लिए चलते हैं, क्योंकि चौबीस सीटें ऐसी जहां से पार्टी ने प्रत्याशी के नामों का ऐलान कर दिया। योद्धा तैयार है, अब चार सौ पार का इंतजार। बुरहानपुर से गणेश जुनगे हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं। अमित सोनी आपको संवाददाता जबलपुर से नजर आ रहे हैं और उसके साथ ही उमेश पाराशर छतरी लगाकर इस वक्त ग्वालियर से हमारे साथ खड़े हैं। आ, ऐसा लग रहा है कि शायद मौसम वहां पर ठीक नहीं है, लेकिन अमित सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगी। आशीष दुबे जबलपुर से प्रत्याशी बनाए गए हैं, जरा इनके बारे में बताइए। और इसके साथ ही ये सीट क्योंकि रिक्त हो चुकी थी, सांसद जो विधायकी का चुनाव लड़े राकेश सिंह जी, और अब आशीष दुबे पर भरोसा जताने के पीछे वजह क्या रही, कार्यकर्ताओं के बीच में इनकी मौजूदगी किस तरह की है?
बेशक जय, आपको बताना चाहूंगा कि मैं आशीष दुबे का प्रोफाइल बताना चाहूंगा। आशीष दुबे एक ऐसे प्रोफाइल से आते हैं जो एक साधारण सिंपल व्यक्ति कहलाते हैं और एक पार्टी ने एक चौंकाने वाला जो नाम है वो यहाँ पे भेजा है कि आशीष दुबे यहाँ से लोकसभा के प्रत्याशी रहेंगे। आशीष दुबे के पहले अंबिकेश्वर दुबे जो है यहाँ पे महापौर का चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन किन्हीं कारणवश वो विश्वनाथ दुबे से हार का उनको सामना करना पड़ा था, लेकिन लगातार आशीष इस संग, पार्टी और संगठन के बीच में कार्य करते नजर आए थे और उसके बाद आज उनको पार्टी ने एक बड़ी जवाबदारी और जिम्मेदारी दी है। आशीष दुबे का नीट एंड क्लीन प्रोफाइल है और उसके साथ ही आशीष, एक और हिस्ट्री आपको बताना चाहूंगा, हिस्ट्री बिकम्स अ रिपीट, जब इतिहास दोहराता है, जैसे ही बीस साल पहले राकेश सिंह जब ग्रामीण अध्यक्ष थे तब उनको लोकसभा का टिकट दिया गया था, लेकिन एक बार फिर जो है आशीष दुबे जो ग्रामीण अध्यक्ष होने के बाद, यानी कुछ ही दिनों पहले ही ग्रामीण अध्यक्ष का पद उन्होंने छोड़ा है, उसके बाद बीजेपी ने उनको एक बड़ा जवाबदारी जवाबदारी दी है कि लोकसभा का टिकट देकर उनको मैदान में उतारा है। संभवतः आशीष दुबे के परिवार से भी हमने बात की है, तमाम लोग यहाँ पे खुश हैं। आशीष दुबे कल जो है टिकट घोषणा के बाद यहाँ पे जबलपुर पहुंचेंगे, अभी वो अपने गांव में है, कल जबलपुर पहुंचेंगे और तमाम लोगों से यहाँ पे चर्चा करेंगे, तमाम जो रणनीति है उसको तैयार करेंगे।
जी
जी जया।
बिल्कुल अमित, और देखिए महाकौशल की बहुत महत्वपूर्ण सीट है जबलपुर और ऐसे में आशीष दुबे पर यहां से पार्टी ने भरोसा जताया। लेकिन ग्वालियर चंबल संभाग को जरा समझ लेते हैं, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। इस वक्त राहुल गांधी संभाग में मौजूद हैं, दूसरी तरफ आ, सियासत का प्रमुख केंद्र ग्वालियर चंबल को हम मानेंगे। उमेश हमारे साथ यहां से लगातार जुड़े हुए हैं। उमेश, जरा ग्वालियर सीट को लेकर भी बताइएगा और इसके साथ ही गुना सीट को लेकर भी जो चर्चाएं चल रही थी कि jyotiraditya scindia गुना या ग्वालियर से मैदान में उतर सकते हैं। गुना सीट के पी यादव का टिकट कटा, jyotiraditya scindia को यहां से मैदान में उतारा गया और ग्वालियर सीट की अगर हम बात करें तो भारत सिंह कुशवाहा को यहां से मौका पार्टी ने दिया है। इसके पीछे की वजह आप क्या मानते हैं और फिलहाल जब नामों का ऐलान हुआ तो किस तरह का माहौल आपको नजर आया?
जया, बिल्कुल मैं आप बता सकते, भाजपा लगातार अपने निर्णयों जो निर्णय होते हैं वो उनके जो निर्णय होते हैं वो कहीं ना कहीं चौंकाने वाले निर्णय के लिए भाजपा जानी जाती है। और ऐसा ही जब लोकसभा के नामों की जो घोषणा हुई है उसमें कुछ नाम ऐसे हैं जो चौंकाने वाले। अगर बात की जाए ग्वालियर लोकसभा सीट से भारत सिंह कुशवाहा का नाम चौंकाने वाला नाम है, क्योंकि ग्वालियर से jyotiraditya scindia का नाम सबसे आगे चल रहा था और उसको हटा के jyotiraditya scindia को गुना से लोकसभा प्रत्याशी बनाया गया है। और मैं आपको बता दूं, जिस तरह से ग्वालियर जो लोकसभा सीट है वो हमेशा चर्चा में रहती है और शायद यही वजह है कि मौजूदा जो सांसद है विवेक शेजवलकर भी उनका टिकट काटकर भारत सिंह कुशवाहा को यहाँ से लोकसभा का प्रत्याशी बनाया। भारत सिंह कुशवाहा अभी हाल ही में विधानसभा चुनाव हुए थे, वहां इनको हार का सामना करना पड़ा और एक बार फिर इनको भरोसा जताया। मैं आपको बता दूं, नरेंद्र सिंह तोमर और सीएम शिवराज, पूर्व सीएम shivraj singh chouhan के ये खासम खास माने जाते हैं। यही वजह है कि एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी ने भारत सिंह कुशवाहा पर भरोसा जताया।
हम्म
देखिए जया, मैं आपको बता दूं, सबसे जो चौंकाने वाला जो गुना सीट, जिस तरह से हम कहा कह रहे हैं कि मौजूदा जो सांसद हैं यहाँ से उन के पी सिंह यादव, और जिस तरह से लगातार jyotiraditya scindia से अनबन चल रही है, ये पार्टी से छुपी बात नहीं है, सबको ये बात पता है।
क्या ये अनबन उमेश वजह रही टिकट कटने के पीछे या कोई और अन्य कारण?
तमाम देखिए बिल्कुल, जिस तरह से हमने देखा कि jyotiraditya scindia की जो पसंदीदा सीट है वो गुना लोकसभा सीट है और यहाँ से सिंधिया परिवार लंबे समय से यहाँ पर सत्ता में यहाँ से इस सीट पर काबिज भी रहा है।
हम्म
अगर बात की जाए तो दो हज़ार एक में जब माधवराव सिंधिया की डेथ हुई थी, उसके बाद जब jyotiraditya scindia पच्चीस वर्ष के थे तब उपचुनाव हुआ था और वो यहाँ से जीते थे।
जी
उसके बाद लगातार दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ और दो हज़ार चौदह में वहां से लगातार चुनाव जीतते आए और दो हज़ार उन्नीस में कांग्रेस की यहाँ से सीट है वो jyotiraditya scindia यहाँ से चुनाव लड़े थे और वो हार गए थे और के पी सिंह से ये चुनाव हारे थे।
ठीक
यही वजह है कि लगातार यहाँ से अनबन चल रही थी और अब यहाँ पर जो jyotiraditya scindia को गुना से यहाँ पर एक बार फिर लोकसभा प्रत्याशी बनाया गया है। हालांकि इसमें अब राजनीति भी शुरू हो गई है। उमंग सिंघार ने कहा है कि के पी यादव के लिए हमारे दरवाजे खुले, यानी कांग्रेस के।
जी बिल्कुल, दरवाजे खुले हैं, खुला न्योता दिया गया है उन्हें। आ, याद है हमें उमेश, क्योंकि ये तो होना ही है। अब देखिए टिकट कटे तो कई आ, सांसद ऐसे जिनका दर्द भी छलक रहा है, आ, लेकिन दूसरी तरफ पार्टी उसी लाइन पर आगे बढ़ रही है कि इस बार हमें चार सौ पार का जो नारा दिया है उसे कैसे जीतना है, वो लक्ष्य कैसे हासिल करना है, उसे ही फॉलो करते हुए ये टिकट बांटे गए हैं। बने रहेगा उमेश, आगे भी मैं आपके पास लौटूंगी। मनीष सोनी हमारे साथ दमोह से जुड़ गए हैं, इसके साथ ही गणेश दुर्गे आपको बुरहानपुर से नजर आ रहे हैं। सबसे पहले मनीष, मैं आपके पास ही आना चाहूंगी, क्या माहौल नजर आ रहा है आपको इस वक्त जब टिकट का ऐलान हुआ और यहाँ से क्योंकि सीट खाली हो गई थी, प्रहलाद सिंह पटेल अब सांसद से विधायक बन गए हैं, तो ऐसे में जिस प्रत्याशी के नाम का ऐलान किया गया जरा उनके बारे में हमें बताइए।
जया, दरअसल दमोह जो लोकसभा सीट है वो हाई प्रोफाइल सीट मानी जाती है, क्योंकि लगातार दो बार से प्रहलाद पटेल जो कि केंद्रीय मंत्री रहे हैं वो यहाँ से सांसद रहे हैं। इस बार काफी चौंकाने वाले नाम की संभावना जताई जा रही थी और हुआ भी ऐसा ही।
हम्म
राहुल सिंह लोधी को इस बार मौका दिया गया है यहाँ पर सांसद प्रत्याशी के रूप में। दरअसल राहुल सिंह के अगर करियर की बात की जाए तो सबसे पहले उन्होंने कांग्रेस से दो हज़ार अठारह में दमोह विधानसभा चुनाव लड़ा था और उन्होंने यहाँ के कद्दावर मंत्री जयंत कुमार मलैया को उस समय हराया था। उसके बाद राहुल सिंह कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आ गए थे और उपचुनाव हुआ था, लेकिन उपचुनाव में वो हार गए थे।
जी।
दोबारा जब उपचुनाव हुए तो दोबारा उन्हें विधानसभा टिकट की बात की जा रही थी, लेकिन उनको टिकट न मिलकर पूर्व वित्त मंत्री जयंत कुमार मलैया को टिकट दी गई। यही वजह है कि इस बार लोकसभा की टिकट राहुल सिंह लोधी को दी गई है। चौंकाने वाला नाम एक बार फिर सामने आया है, लेकिन लोगों में काफी उत्साह है। भारतीय जनता पार्टी एकजुट नजर आ रही है और एकजुटता के साथ चुनाव।
लेकिन आपको लगता है कि राहुल सिंह लोधी के सामने मनीष एक चुनौती होगी, क्योंकि ये सीट हाई प्रोफाइल है, प्रहलाद सिंह पटेल सरीके कद्दावर लीडर यहां से आते हैं और ऐसे में राहुल सिंह लोधी को पार्टी ने चुना, हालांकि जाहिर तौर पर पार्टी के कई पैमानों पर वो खरे उतरते होंगे, लेकिन चुनौती आपको लगती है कि वहां पर नजर आ रही है राहुल सिंह लोधी के लिए?
जी हाँ, अगर भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए तो ये भारतीय जनता पार्टी की पारंपरिक सीट मानी जाती है। यहाँ पर अधिकांश भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है और जो पिछली जीत थी वो काफी बड़ी थी, करीब साढ़े तीन लाख मतों से भी अधिक मतों से प्रहलाद पटेल ने यहाँ पर यहाँ से जीत दर्ज की थी। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि लक्ष्य ज्यादा कठिन नहीं माना जा सकता है राहुल सिंह के लिए, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी की पारंपरिक सीट मानी जाती है और इसके पहले भी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी लगातार यहाँ से जीतते आ रहे हैं।
जी
जी हाँ।
ठीक है, मनीष बने रहेगा हमारे साथ। बुरहानपुर से गणेश भी इस वक्त जुड़े हुए हैं। गणेश, आपके पास क्या कुछ अपडेट है, क्या माहौल अब नजर आ रहा है? चौबीस सीटें पार्टी की ओर से घोषित की गई, हालांकि पांच सीटें अभी भी जिस पर इंतजार थोड़ा सा करना होगा, सस्पेंस वहां पर बना हुआ है, लेकिन फिलहाल बुरहानपुर की अगर हम बात करें तो क्या समीकरण बनते आपको नजर आ रहे हैं और क्या माहौल?
हाँ जी बिल्कुल, जरा बता दें आपको कि जो बुरहानपुर का जो खंडवा लोकसभा सीट है, ये बेसिकली बीजेपी की सीट
बीजेपी की सीट अगर आप बोलेंगे तो माना जाएगा, क्योंकि दो हजार करीब पांच बार से यहाँ पर स्वर्गीय सांसद नंद कुमार चौहान वे लगातार यहाँ जीतते आ रहे थे। मात्र दो हजार नौ में पूर्व पीसीसी चीफ अरुण यादव के द्वारा उनका हार का सामना करना पड़ा था, परंतु दो हजार चौदह दो हजार उन्नीस की सीट फिर सांसद नंद कुमार चौहान जीती थी, परंतु दो हजार इक्कीस में सांसद जी का कोविड से अचानक निधन होने के बाद में उपचुनाव वहाँ पर हुए थे और
हम्म
और उसमें उनके करीबी और सिपह सालार ज्ञानेश्वर पाटिल, जिनका जो लगातार पंचानवे से लगातार भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय थे, वे दस साल तक जब खंडवा और बुरहानपुर दोनों जिला एक ही हुआ करता था, वे जिला पंचायत अध्यक्ष रहे थे।
उसमें।
एक तरह से सहायक बन के नंद कुमार चौहान के साथ में लगे रहे थे और उसका उनको पारितोषिक उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने दिया था। और वे उन्होंने कांग्रेस के प्रत्याशी राजनारायण सिंह को करीब पिचासी हजार मतों से हराकर दोबारा इस सीट पर विजयी हुए थे।
जी
और इस बार लगातार जीतने के बाद से वे ढाई साल पूरे लोकसभा क्षेत्र में सक्रिय रहे और उसी का प्रतिफल उनको पार्टी ने दिया है कि इस बार फिर उनको मैदान में उतारा है।
और देखिए दो हज़ार उन्नीस की भी अगर बात करें तो इस सीट पर पार्टी ने फिर से उन्हें मौका दिया है। एक बड़ी जीत दर्ज की थी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में। अब एक बार फिर से पार्टी ने ज्ञानेश्वर पाटिल को खंडवा सीट से मैदान में उतारा है, भरोसा जताया गया है, लेकिन देखना होगा आ, कि चुनाव के समय किस तरह का माहौल नजर आता है। लेकिन फिलहाल ये बड़ी खबर है कि पार्टी ने अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान इन सीटों पर अभी कर दिया है। शुक्रिया आपका मनीष, उमेश आपका भी बहुत धन्यवाद और इसके साथ ही गणेश आपका भी बहुत धन्यवाद तमाम बातचीत के लिए। अमित हमारे साथ जुड़े थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, फौरन लौटेंगे।